कि आप लोग कैसे हूं मेरे आप लोग अच्छे होंगे तो चलिए कुछ नहीं ट्राइब करते हैं आज मैं जा रही हूं चोड़ाई साग्यों होती है उसकी पकोरी बनाने अप देख सकते हैं हाफ मैंने हाफ गड़ी चोड़ाई लिये थे उसको मैंने कट कर लिये और उसको 2-3 पानी से धूल ले मैंने धूल करके इसको रख लिए है इस में मैं बेसान के लवग का टोड़ी के लवग के बेसान है लवग 120-45 गराम के लवग है है मैंने चाक मसालेIGHT साबजी मसाले एक एक चमच के लवग है आधी चामच मैंने हल्ली पाउडर लीए है और अद्रक ल और मैंने हरब मीच कर ऊं सा फेलिया है एक चमज के लब हुमने नमक लिया है ।पर मैं इससे निदे आरेट करוםगी ऑपानिट रफड़ नल इससी तरफ रसम कामी मे नहीं सबको अर्दी भी टालेगा नमक लिआगी मीछ चेल इससे इससे लिए रफटत horr़र सबसल कभी मैले करते हुए निदेख सकते हैं मैंने इसको इंग्रेडियन्स डाल करके इसको घीलाना रखे लगण मैंने एक से दो चमत देखिए हाफ ग्लास मैंने पानी लिये थे इसमेसे मैंने बानी कहला है अब लिए इसकी छोटी-छोटी पकवडिया बटा ले इदर मैंने तेल भी गरम कर लिये हैं जाद देख सकते हैं देखिए इस तरह की छोटी-छोटी पकवडिया बना ले अच्छा है तो इसे रांग भी कर सकते हैं इसलिए मैं इस तरह से बना रहे हैं। देख सकते हैं कितना प्यारा ये लग रहा है कितना देख रहा है उतना ही ये खाने में बहुत ही टेस्टी और लजीज होता है। इसे चाय काफी के साथ इंज्वाय करें सुबह तरनास्ते में और याम साम को आज पर बारिस का टाइम है इस टाइम पर और भी ये वह थी टेस्टी खसते हैं। अब लोग प्लीज से बनाएं अपने घर पर खाय और इंज्वाय करें। आप देख सकते हैं मैंने इधर और भी कोड़े आने के लिए रख लिये हैं। कैसा लगा आप लोग को मेरा वीडियो। अगर आप लोग को पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक किजिए सब्सक्राइब किजिए थैंक यू धन्यवाद।